LOCKDOWN का आज दूसरा दिन है और आज पुलिस ने काफी सख्ती की है, उसका पूरा असर दिख रहा है। प्रदेश की सारी सीमाएं सील कर दी गई है, सिर्फ इमरजेंसी और एसेंशियल सर्विसेज को इस LOCKDOWN से छूट प्राप्त है, जिसमें एम्बुलेंस और खाद्य रसद सामग्रियों के जो वाहन हैं वो चल रहे हैं। दुकानों का समय बदल दिया गया है, सुबह सात बजे से दिन के दस बजे तक ही जो खाद्य और रसद की दुकानें हैं वो खुली होंगी, जो केमिस्ट की दुकानें हैं वो खुली होंगी। तो हम आपको दिखाने लाए हैं कि जो सीमाएं सील होती तो किस तरह का माहौल होता है। ये asha_reddy चेक पोस्ट है, क्लेमेंट टाउन थाने के तहत ये चौकी आती है और आप देख सकते हैं ये उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाला चेक पोस्ट है। उत्तर प्रदेश का सहारनपुर जिला उससे जुड़ता है, दिल्ली जाने का भी ये मुख्य रास्ता है। और यहाँ पे पूरी तरह से जो पुलिसकर्मी है मुस्तैद हैं और आने जाने वालों की पूरी तरह से जांच पड़ताल कर रहे हैं, उनसे पूछताछ कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं और पूरी तरह संतुष्ट हो जाने के बाद ही और किसी को आगे जाने की अनुमति दे रहे हैं। आप देख रहे हैं पूरा बैरिकेड लगाया हुआ है और कोई भी वाहन गुजरता है तो उसे रोकते हैं और पूछते हैं। और यहाँ एक बड़ी संख्या में जो पुलिसकर्मी हैं सिर्फ एम्बुलेंस को बिना पूछे जाने दे रहे हैं, बाकी टू व्हीलर फोर व्हीलर किसी भी तरह के वाहन को बिना किसी जांच पड़ताल के आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है। आप देख बहुत बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी मुस्तैद हैं, बहुत सारे पुलिस के लोग हैं यहाँ पे। हम कोशिश करेंगे उनसे बात करने की और ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो सीमाएं सील की गई हैं उसका कितना असर है। और कल की तुलना की बात करें, कल जिस तरह से LOCKDOWN में ढिलाई देखी गई उसको देखते हुए सरकार को सख्ती का फैसला लेना पड़ा, उसका कितना असर आज दूसरे दिन है। आप देखिए कितनी सतर्कता से ये यहाँ पे जांच पड़ताल करते हैं। और यहाँ इन्होंने ये भी लिख रखा है कि अगर आप आते हैं यहाँ पूछताछ जांच पड़ताल के लिए तो अपना नाम पता रस्सी यानी जो बैरिकेड है उसके बाहर से ही बताए और रस्सी एवं बैरियर पर शरीर का कोई अंग टच न करे, क्योंकि कोरोना जो महामारी है उसका सबसे बड़ा यही है कि छूने से फैलती है। आँख, कान और नाक और मुंह के जरिए इसके वायरस शरीर में प्रवेश करते हैं और फिर आपकी जान ले लेते हैं। यहाँ बहुत सारे लोग हैं, कोशिश करते हैं इनसे जानने की कि आज का जो LOCKDOWN है उनका इस सीमा पे कितना असर है। सर, आशीष सर, आज के LOCKDOWN का कितना असर दिख रहा है?
आज तो काफ़ी राहत है कि पब्लिक नहीं निकल रही है, कल की अपेक्षा आज कम वाहन आए हैं।
अच्छा, कल कुछ पुलिस को कहीं कहीं बल प्रयोग भी करना पड़ा था, जिस तरह से भीड़ अचानक उतर आई थी, और कुछ ही हिस्सों से, शहर के कुछ हिस्सों से ऐसी रिपोर्ट आई। आज की क्या स्थिति है? आपके चेक पोस्ट की अगर बात करें तो यहाँ कोई सख्ती या उसकी जरूरत तो नहीं पड़ी?
नहीं नहीं, यहाँ कल भी जरूरत नहीं पड़ी थी। कल भी हमने लोगों को समझा बुझा के घर भेज दिया था और आज भी ज़्यादा, आज तो पब्लिक ही नहीं आ रही, आज तो कम लोग आ रहे हैं। पर यह कि बल प्रयोग की स्थिति यहाँ पर नहीं आई है।
अच्छा, आशीष जी, अगर बात करें आपके रजिस्टर में आप एंट्री भी करते हैं और इस समय दिन के लगभग ढाई बज रहे हैं और सुबह दस बजे के बाद से एक तरह से जो LOCKDOWN है पूरी तरह से लागू है, तो कितनी गाड़ियां गुजरी होंगी, कुछ डाटा आप बता सकते हैं हमारे दर्शकों को?
जी, जो भी जो भी गाड़ियाँ हम लगभग वापस भेज रहे हैं यहाँ से या फिर जिनको हम एंट्री दे रहे हैं उनका रजिस्ट्रेशन हम अपने रजिस्टर में कर रहे हैं।
इनकी संख्या कितनी होगी?
लगभग हमने लगभग 20 गाड़ियाँ लगभग वापस भेज दी हैं जो उत्तर प्रदेश की तरफ से आ रही थी, और जो यहाँ के स्थानीय निवासी हैं इनको इनका हम वापस ही यहीं से उनको घर भेज दे रहे हैं। समझा
तो जो स्थानीय निवासी है उनकी गाड़ियों का भी कोई डाटा आप कलेक्ट करते हैं या सिर्फ बाहर की?
कोशिश कर रहे हैं उनका भी डाटा करने का। वैसे तो हम उनको रिक्वेस्ट करके वहीं से भगा देते हैं, पर अब कोशिश कर रहे हैं अगर जो नहीं मानता तो उसका एंट्री कर देते हैं।
अच्छा आशीष जी, आज कल की तुलना में आज जो देखे पुलिस की जो चुनौतियां हैं वो काफ़ी कम लग रही हैं, तो क्या लगता है कि जो जनता जो 31 मार्च तक ये LOCKDOWN है और आगे भी बढ़ने की पूरी संभावना है, क्योंकि जो संकट है, जो विशेषज्ञ हैं उनका कहना है कि ये 3 सप्ताह तक रह सकता है, तो क्या लगता है कि अब जो सिविलियंस है, जो नागरिक हैं, वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं?
जी, सपोर्ट तो कुछ कर रहे हैं, पर कुछ लोगों को समझाने बुझाने की ज़रूरत है और थोड़ा आप लोगों का भी इसमें बहुत सहयोग की ज़रूरत है कि मीडिया के माध्यम से हर किसी को ये बोलें कि भैया लोग अपने घरों में रहें। कुछ लोगों का जो है कोई मंदिर दर्शन के लिए, कोई घूमने फिरने के लिए, अधिकतर लोग रिश्तेदारी में ज़्यादा घूम रहे हैं। प्रशासन की तरफ से छुट्टी जो घोषित की गई है, को, कोई अपने रिश्तेदारी विश्तेदारी में चला जा रहा है घूमने के लिए, ये बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो उनको समझाने की बहुत आवश्यकता है कि भाई अपने अपने रिश्तेदारी में ना जाएँ। दूसरी चीज़ क्या है कि जो यहाँ पर जो प्राइवेट सेक्टर हैं, तो कहीं पर मजदूर वजदूर जहाँ पर टिके थे तो उनकी छुट्टी कर दी गई है, तो सब लोग अपने घर की तरफ निकल रहे हैं। तो मेरा भी थोड़ा सा आपके माध्यम से ये कहने का रिक्वेस्ट रहेगी कि भाई आप उनके मालिकों को ये कहें कि भाई जो आपके काम करने वाले लोग हैं तो उनको आप अपने पास ही रखिए जब आपके पास टिके हुए हैं वो, ताकि इधर उधर उन्हें जाने जाने में प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि रोडवेज कोई वैसे वाहन तो चल नहीं रहे, लोग पैदल वैदल बड़ी परेशानी हो रही है उनको चलने।
देखिए, आशीष रवियान जी ने एक बड़ी अच्छी बात कही है, क्योंकि ये जो संकट है ये बहुत ही विशिष्ट प्रकार का संकट है, पूरी मानवता पे संकट है, और जब संकट मानवता पे हो तो आपको मानवता दिखानी पड़ेगी। जो मजदूर हैं या जो छोटे-छोटे काम करने वाले कर्मचारी हैं, उनकी छुट्टी कर दी गई और उन्हें घर जाने को मजबूर किया जा रहा है, तो उनसे ये अपील किया एक पुलिसकर्मी के नाते और मैं स्वयं एक मीडिया कर्मी के नाते अपील करता हूं कि उनको उनके रहने की व्यवस्था करें, उनके भोजन की व्यवस्था करें, क्योंकि वो भी मानव समाज से ही हैं, हमारे आपके सहयोगी हैं, हमारे आपके समाज में अपना अहम रोल निभाते हैं। किसी को इस LOCKDOWN से कोई दिक्कत ना हो। तो हमने आपको ये रिपोर्ट दिखाई आशारोड़ी चेक पोस्ट से कि किस तरह से सीमाओं को सील कर दिया गया है, लेकिन कल की तुलना में जो आम नागरिक है वो काफ़ी सपोर्टिव है। अब इस खतरे का एहसास उनको होने लगा है। आज रात को प्रधानमंत्री 8 बजे राष्ट्र को एक बार फिर से संबोधित करेंगे, तो शायद कुछ नई जानकारी निकल के आए। जिस तरह से जनता कर्फ्यू का उन्होंने प्रयोग किया था, हमने अपने इन्वेस्टिगेशन में पहले भी ये बात बताई थी कि ये किसी युद्ध के पूर्वाभ्यास की तरह है। तो हम स्थिति की गंभीरता को समझ सकते हैं, इसलिए हम अपने चैनल के माध्यम से भी सबसे अपील करते हैं कि इस स्थिति की गंभीरता को समझे, मानवता दिखाएं और मानव समाज में आपने जन्म लिया है और इस तरह का संकट जब मानवता पे आया है तो आपको सबकी मदद करनी होगी। और इस समय सबसे बड़ी मदद है कि आप अपने घरों में रहें, अपने परिवार के साथ समय बिताएं, भीड़ में जाने से बचें और जो स्वास्थ्य विभाग द्वारा समय समय पर एडवाइजरी जारी हो रही है उसका पालन करें। कैमरामैन संचित शर्मा के साथ आशा रोड़ी चेकपोस्ट देहरादून से धीरेन्द्र प्रताप सिंह की रिपोर्ट।